उन्होंने एक गैरेज में शुरुआत की, लेकिन उन्होंने दुनिया बदल दी। मैकिंटोश से आईफोन और उससे आगे तक एप्पल दशकों से नवाचार के मामले में सबसे आगे रहा है। उनके उत्पाद हमारे दैनिक जीवन का हिस्सा बन गए हैं, जो हमें यादों को संजोने, जुड़े रहने और काम पूरा करने में मदद करते हैं। उनके टूल ने क्रिएटिव, उद्यमियों और पेशेवरों को समान रूप से सशक्त बनाया है, जिससे हमारे विचारों को जीवन में लाना पहले से कहीं अधिक आसान हो गया है। उनके पहनने योग्य उपकरणों ने स्वास्थ्य और कल्याण के बारे में हमारे सोचने के तरीके में क्रांति ला दी है, जिससे हमें सक्रिय रहने और चलते फिरते भी जुड़े रहने में मदद मिली है। लेकिन एप्पल सिर्फ एक कंपनी नहीं है। यह भावुक रचनाकारों और नवप्रवर्तकों का एक समुदाय है, जो एक बेहतर, अधिक कनेक्टेड दुनिया की साझा दृष्टि से प्रेरित है। और यही वह है जो एप्पल को अलग करता है। यह केवल उत्पादों के बारे में नहीं है, यह उन लोगों के बारे में है जो उन्हें बनाते हैं और दुनिया पर उनका प्रभाव पड़ता है। उन लाखों लोगों में शामिल हों जिन्होंने एप्पल को अपने जीवन का हिस्सा बना लिया है। आज ही ऑनलाइन या अपने नजदीकी एप्पल स्टोर पर जाएं। अलग सोचो।
तो आओ देखें ये एड्स कैसे बनती हैं AI की मदद से जो अपने क्लाइंट्स को बेच सकेंगे, और ये भी बताऊंगा कि इसकी क्या प्रॉब्लम्स हैं और उनका सोल्यूशन भी इस वीडियो में आगे मिल जाएगा। तो ये बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है, तो अपने फोन को डालो डीएनडी में, क्योंकि
The person you are trying to call is currently busy.
यहाँ हमने दो एड्स बनाई है AI की मदद से, पहला जीरोधा और दूसरा एप्पल। आपको कुछ बातें जाननी जरूरी है। बहुत से लोगों को लग रहा होगा कि मैं यहाँ पर रनवे जेन 2 का इस्तेमाल करूंगा, लेकिन नहीं, रनवे जेन 2 अभी बीटा फेज में है इस टेक्नोलॉजी के अंदर और कुछ ही लोगों को वो वेट लिस्ट में अलाउ करते हैं। हमने उसका एक ऑल्टरनेटिव ढूंढने की कोशिश करी और एक ऑल्टरनेटिव मिला जो काम तो थोड़ा हटके कर रहा था, लेकिन हमने उससे ये वाला काम करवा लिया। लेकिन जब रनवे जेन 2 आएगा तो आप बस उसके सामने हाथ जोड़ लेना और कहना ये कार्टून बॉक्सेस से बिल्डिंग बना दो, पेंसिल से स्पेसशिप बना दो, आदमी से, खैर तो सीधा अपने कंटेंट को ऑटोमेशन मोड पे लगाते हैं और बढ़ते हैं चैट जीपीटी की तरफ। तो हम पहले एप्पल की एड बनाते हैं एक प्रॉम्प्ट डालकर, जिससे चैट जीपीटी जो है हमें स्क्रिप्ट तैयार करके देगा और ये जो स्क्रिप्ट होगी वो विद सीन्स होगी कि कौन से सीन पे खुलेगा, कौन से सीन पे कैमरा जूम होगा। तो हमें प्रॉम्प्ट डालना है give me ad script to make TV ad on billion dollar tech giant Apple, make script creative and educative with scenes. इतना डालने के बाद जीपीटी आपको स्क्रिप्ट तैयार करके देगा विद वॉइस ओवर्स। यहाँ तक कि इसने ब्रैकेट में हमें सीन्स भी बना के दिए हैं जिसका हम फायदा उठाएंगे आगे इस वीडियो में। अगर आप ज्यादा आलसी हो तो आप वॉइस ओवर्स को कट आउट भी कर सकते हैं और सिर्फ वॉइस ओवर्स का पार्ट जीपीटी से कह सकते हैं कि मुझे दे दो, या सिर्फ सीन सीन्स का पार्ट भी आप ले सकते हैं। अगर आप अलग-अलग लैंग्वेजेस में करना चाहते हो, जैसे मैंने हिंदी में बनाया था, तो वो चैट जीपीटी करके नहीं देगा। आप गूगल पे जाकर ही सिंपली पेस्ट कर सकते हैं अपने वॉइस ओवर्स को, जिससे वो हिंदी में ट्रांसलेट हो जाते हैं। और उसके आगे का स्टेप हम चलते हैं eleven labs की तरफ। तो हम आ गए इस समय eleven labs के डैशबोर्ड के ऊपर, जहां पर आपको ये टाइपिंग एरिया देखने को मिल रहा होगा। ऊपर आपको लैंग्वेजेस का ऑप्शन भी मिल रहा होगा, आप कोई भी लैंग्वेज चूज कर सकते हैं।
जिसमें आपकी स्क्रिप्ट ट्रांसक्रिप्टेड है। आप एक और चीज नोटिस करेंगे कि यार यहाँ पर तो सिर्फ 333 वर्ड्स ही हम डाल सकते हैं, लेकिन आप पहले साइन अप या साइन इन कर लेना, उसके बाद ये वर्ड लिमिट लगभग 10,000 की हो जाती है। तो अब बस जो भी आपने वॉइस ओवर तैयार किए हैं या ट्रांसक्रिप्टेड किए हैं उसको वहां से कॉपी करके यहाँ पर टाइपिंग बोर्ड में अपन पेस्ट कर देंगे। आइए सुनते हैं ऑडियो सैंपल कैसा बना है।
क्या आप वित्तीय शब्दजाल से भ्रमित होने से थक गए हैं? क्या आपको ऐसा लगता है कि आपको केवल अपने पैसे का निवेश करने के लिए पीएचडी की आवश्यकता?
काम अभी तक अच्छा हुआ है, लेकिन अगर आपको ये चिंता है कि यार eleven labs तो पेड है तो मैं क्या करूंगा, जितनी भी पेड या पेड सर्विसेज की बातें हैं वो हम वीडियो के एंड में करने वाले हैं, तो जाना मत कहीं। खैर हमें अभी पहले कंटेंट पे फोकस करना है। जीपीटी ने हमें स्क्रिप्ट लगा के दी और eleven labs ने वॉइस ओवर बना के दिया। तो अब हम चलते हैं सीधा मिड जर्नी की तरफ। अबे मिड जर्नी पेड हो गया है अब। क्या? कोई नहीं, बिंग इमेज का हम इस्तेमाल कर लेते हैं। माइक्रोसॉफ्ट ने आखिर ओपन एआई को ले ही लिया तो क्यों ना फायदा उठाया जाए। तो हम आ गए बिंग इमेज जनरेटर पे, जहां पर आपको जो चैट जीपीटी ने वॉइस ओवर के सीन्स लिख के दिए हैं और वो सीन्स ही आपका प्रॉम्प्ट होंगे। सिंपली उन सीन्स को कॉपी करके आपको यहाँ पर पेस्ट करना है और पेस्ट करने के बाद अगर आपको थोड़ा और इमेजिनरी सोचना है, कॉमा सिनेमैटिक कॉमा फोर के लगा के इसको हाई क्वालिटी में जनरेट कर सकते हैं। ये आपके प्रेफरेंस के हिसाब से रहेगा, तो मैं आपके ऊपर छोड़ देता हूँ। वहां से हम अपने सीन्स की कुछ इमेजेस निकाल सकते हैं जो आगे हमें काम आएंगी इस वीडियो के दौरान। स्क्रिप्ट तैयार हो गई, वॉइस ओवर तैयार हो गया, इमेजेस तैयार हो गई, म्यूजिक कौन बनाएगा मैं? तो म्यूजिक के लिए आपके पास दो ऑप्शंस हैं, या तो आप साउंड ड्रॉ एआई से ले सकते हैं या India की खुद की कंपनी बीटहोवन एआई से ले सकते हैं। वो आपके ऊपर मैं छोड़ देता हूं। लेकिन अगर देखा जाए तो ये जो एआई कंपनीज हैं वो पेड म्यूजिक को प्रोवाइड करती हैं। अगर आप पेड नहीं लेना चाहते तो आपको एट्रीब्यूशंस देने पड़ेंगे उस गाने के, मतलब कंपनी के, तब जाके आप यूट्यूब या Social Media में यूज कर सकते हैं इस म्यूजिक को, जो कि साउंड ड्रॉ एआई खुद अपने एग्रीमेंट्स में ये लिख के देता है। लेकिन फिर भी हम रिस्क क्यों ले भाई, एआई से हमें बनवाना है तो जो एडिटिंग सॉफ्टवेयर्स हैं जैसे कि फिल्मोरा हो गया, वो भी एआई जनरेटेड म्यूजिक लेके देता है और विद टेम्पलेट्स के साथ। तो आपके पास वहां भी एक ऑप्शन बनता है कि फ्री में भी आप फिल्मोरा से जब म्यूजिक ले सकते हैं तो एआई से भी क्यों पेड करना। खैर अगर आपकी मर्जी है तो आप एआई से भी बनवा सकते हैं। यहाँ पर मैं रिकमेंड करूंगा कि आप बीटहोवन एआई की तरफ जाएं, जो कि एक इंडियन कंपनी है, इसलिए मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ, बाकी आपकी मर्जी है, क्योंकि म्यूजिक एक ऐसी चीज है जो हम पोस्ट प्रोडक्शन में भी कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको इमेजेस जो आप दिखा रहे हैं या वीडियो जो आप बना रहे हैं वो उस म्यूजिक के हिसाब से हो या म्यूजिक उस वीडियो के हिसाब से हो, तो आपको वहां एआई का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो सिंपली यहाँ पर अगर आप एआई का इस्तेमाल करते हैं तो बीटहोवन एआई का मैं इस्तेमाल करता हूँ। यहाँ पर मैं क्लिक करूंगा स्टार्ट क्रिएटिंग फॉर फ्री पे, साइन अप या लॉग इन आप कर लेना। उसके बाद ये मुझे डैशबोर्ड पे ट्रांसफर करता है, जहाँ पर मुझे प्रोजेक्ट्स का ऑप्शन देखने को मिलता है। न्यू ट्रैक पे मैं क्लिक करूंगा तो वहां पर मैं जो टाइटल ट्रैक है वो अपना डाल सकता हूँ, कितने मिनट के लिए चाहिए हमें और क्या टेम्पो होना चाहिए, स्लो म्यूजिक होना चाहिए, मीडियम या फास्ट। मैं यहाँ पे फास्ट सिलेक्ट कर लेता हूँ क्योंकि हमारा जो कंटेंट है वो टीवी एड है और टीवी एड लगभग 30 से 1 मिनट की ही होती है। तो अब आपको यहाँ कैटेगरीज देखने को मिलेंगी, indie, pop, ambient, indie, R and B, cinematic, hip hop और इलेक्ट्रॉनिक की। आप इसको सुनिए और अलग-अलग मूड के हिसाब से भी आप यहाँ म्यूजिक बना सकते हैं, सैड, काम, मोटिवेशनल, हैप्पी। आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपको एक एडिटिंग डैशबोर्ड भी देखने को मिलेगा। अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं कि आपको इस म्यूजिक के अंदर और क्या चीजें इंक्लूड करनी है, बेस, टेरेबल, ड्रम्स और भी बहुत ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाएंगे। तो जनरेट म्यूजिक पे क्लिक किया और हमारा म्यूजिक तैयार। तो अब हमारे पास वो सारी चीजें हैं भैया जो एक वीडियो बनाने के लिए जरूरी है। तो अब सीधा कीबोर्ड पे मारो एंटर और पहुंचो डिकोरेंस AI की तरफ। डिकोरेंस AI की एक खास बात है कि इसे बनाया गया था AI म्यूजिक वीडियोस के लिए, यानी कि आर्टिस्ट जो हैं, सिंगर्स जो हैं, अपना म्यूजिक वीडियो बना सकते हैं AI की मदद से। लेकिन अब लोग इसका स्टोरी टेलिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं अपने कंटेंट्स में, जहां पर आप प्रॉम्प्ट्स देकर ही एक पूरी मूवी और एक वीडियो बना सकते हैं अपने। तो हम आ गए हैं डिकोरेंस AI की वेबसाइट पे, जहां पर आपको ये ऐप होगी जो डाउनलोड करनी पड़ेगी। तो आपका जो भी की स्पेसिफिकेशन है, या विंडोज में इस्तेमाल करते हैं या एप्पल आईमैक्स में, तो आप उस हिसाब से चूज कर सकते हैं। मैंने विंडोज सिलेक्ट किया। अब ऐप को डाउनलोड कीजिए तो आपको ऐप का इंटरफेस कुछ ऐसा देखने को मिल जाएगा। ऐड पे क्लिक करेंगे हम, यहाँ पे जो भी एस्पेक्ट रेशियो में आप अपना वीडियो डालना चाहते हैं उसको डाल सकते हैं, जैसे कि रील या शॉर्ट फॉर्मेट में, वर्टिकल, स्क्वायर फॉर्मेट में या एक ऐसी वीडियो फॉर्मेट में सिक्सटीन इस टू नाइन रेशियो में। और अपने प्रोजेक्ट का नाम डाल के आप क्रिएट प्रोजेक्ट पे क्लिक कर दें। अब आपको यहाँ पर कई ऑप्शंस देखने को मिलेंगे, तो हम सिंपली AI स्टाइल पे क्लिक करेंगे, यानी किस स्टाइल में आपको वो वीडियो चाहिए AI की, stable diffusion, magical journey, anime style या साइबर पंक स्टाइल में। मैंने जो जीरोधा की वीडियो बनाई थी जो हम आगे देखने वाले हैं, वो मैंने स्टेबल डिफ्यूजन में बनाई थी, और जो एप्पल की आपने अभी देखी है वो हमने मैजिकल जर्नी AI स्टाइल के इस्तेमाल से बनाई है। तो हम अभी एप्पल की बना रहे थे तो हमने मैजिकल जर्नी को सिलेक्ट कर लिया। अब अगला ऑप्शन आता है स्टार्टिंग फ्रेम का, जो बहुत जरूरी है इस पूरी वीडियो को बनाने के लिए। चैट जीपीटी ने हमें कुछ सीन्स लिख के दिए थे, जैसे कि ये पहला सीन था। अब इस सीन को हम वैसे ही जैसे हमने इमेजेस जनरेट करी थी, अपना स्टार्टिंग फ्रेम के लिए हम यही सीन जो है वो कॉपी करेंगे और यहाँ आके पेस्ट करेंगे। और इसलिए मैंने आपको ऑप्शन दिया था कि आप इमेजेस निकाल सकते हैं बिंग इमेज जनरेटर के इस्तेमाल से, क्योंकि यहाँ पर दो ऑप्शंस आपको देखने को मिलेंगे, जनरेट इमेज का और इंपोर्ट इमेज का। इंपोर्ट इमेज जहां आपने इमेज जनरेट करी बिंग से, वो आप डाल सकते हैं अपने स्टार्टिंग फ्रेम के लिए कि आपका वीडियो वहां से चालू होगा। और अगर आपको नहीं करना वहां से, तो आप यहां से जनरेट इमेजेस क्लिक करके यहीं से ही AI इमेजेस को जनरेट कर सकते हैं और वो अपना स्टार्टिंग फ्रेम बना सकते हैं। या आप क्रॉस के बटन पे क्लिक करके कोई भी स्टार्टिंग फ्रेम को सिलेक्ट मत कीजिए, वीडियो अपने आप ही AI चूज कर लेगा कौन सा फ्रेम उसको चाहिए। लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप फ्रेम जरूर चूज कर ले, चाहे जनरेट इमेज से कर लें चाहे इंपोर्ट इमेज से कर लें। इसने मुझे जनरेट इमेज के दौरान दिए हैं, उसमें से मैं कोई एक फ्रेम सेलेक्ट कर लेता हूँ। मुझे ये वाला पसंद आ रहा है तो भाई मैं कर लेता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद आप वापस आएंगे और ऑप्शंस आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन आप अगर टाइमलाइन पे देखेंगे उस एडिटर के तो आपको प्रॉम्प्ट दिखाई देगा। अब उस प्रॉम्प्ट पे एडिट का आइकन दिखाई देगा, उस पे क्लिक करेंगे और अब जितने भी सीन्स AI ने हमें लिख के दिए हैं, यानी चैट जीपीटी ने, उन सभी को एक एक करके पेस्ट करते जाएंगे उस प्रॉम्प्ट सेक्शन के अंदर। जैसे कि मैं आपको अभी करके दिखाता हूँ। चैट जीपीटी पे गए, इस सीन को कॉपी किया और यहाँ प्रॉम्प्ट में आके उसी सीन को पेस्ट कर दिया। तो ऐसे ही आप अगले प्रॉम्प्ट को डालेंगे ऐड प्रॉम्प्ट पे क्लिक करके। हमने क्लिक किया, चैट जीपीटी पे गए, कॉपी किया, प्रॉम्प्ट पे आके पेस्ट किया। ऐसे ही आपको प्रोसेस पूरी एंड तक दोहरानी है जब तक आपके सीन्स खत्म नहीं हो जाते जो चैट जीपीटी ने लिख के दिए हैं। और ये हमारी पूरी प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद आप यहाँ पर आएंगे, अपना टाइटल देंगे। एक बार चेक जरूर कर लेना कि कितने क्रेडिट्स आपके यूज होने वाले हैं इस वीडियो में। उसे देखने के बाद जनरेट वीडियो पे आप क्लिक कर दें। ऑडियो के ऑप्शंस आपको देखने को मिल रहे होंगे, इसलिए मैंने आपको कहा था कि एक म्यूजिक वीडियो की तरह काम करता है। तो बीटहोवन से जो हमने ऑडियो लिया था वो भी आप इसमें डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसे पोस्ट प्रोडक्शन में करूंगा, एज एन प्रेफरेंस मेरी है फिल्मोरा के AI म्यूजिक से। आप एक बात जरूर ध्यान रखिएगा, अगर आपको और क्रिएटिविटी को एनहेंस करना है और AI की कैपेबिलिटीज से ज्यादा परफॉर्म करना है तो आप खुद के सीन्स भी डाल सकते हैं जो अपने प्रॉम्प्ट में कन्वर्ट करके आपको ये वीडियो बना के देगा। आपको चैट जीपीटी की जरूरत नहीं पड़ेगी अगर आप कोई ऐसा कस्टम स्टोरी लाइन सोच रहे हैं। ये बस एक पॉइंट एडिशन था कि भैया कॉपी पेस्ट क्या हो रहा है यहाँ पे, और बाबा तो करीबन ये आधा घंटा लेगा यार। तो आते हैं फिर मिलते हैं।
A few moments later.
तो एप्पल वाला तो आपने वीडियो देख ही लिया था, तो हमने वो बनाया, उसके बाद ज़ेरोधा का बनाया, तो अब ज़ेरोधा का भी देख लेते हैं।
क्या आप वित्तीय शब्दजाल से भ्रमित होने से थक गए हैं? क्या आपको ऐसा लगता है कि आपको केवल अपने पैसे का निवेश करने के लिए पीएचडी की आवश्यकता है? यह बदलाव का समय है। ग्राहक सेवा के साथ जटिल फीस और प्रतीक्षा को अलविदा कहें। ज़ेरोधा के साथ निवेश करना आसान और परेशानी मुक्त है। अपने निवेश पर नियंत्रण रखें जैसा पहले कभी नहीं हुआ था। अपने फोन या कंप्यूटर पर बस कुछ ही क्लिक के साथ स्टॉक, म्यूचुअल फंड और बहुत कुछ खरीदें और बेचें। ज़ेरोधा निवेश गेम को हिला रहा है, इसे सभी के लिए सुलभ और उपयोगकर्ता के अनुकूल बना रहा है। स्मार्ट लोगों से जुड़ें और डायनासोर को पीछे छोड़ दें। आज ही ज़ेरोधा के लिए साइन अप करें और एक पेशेवर की तरह निवेश करना शुरू करें।
अब आती है मेन बात, प्राइस। डिकोरेंस जो है वो आपको नाइन डॉलर पे अपना बेसिक प्लान प्रोवाइड करता है। और अगर देखा जाए तो म्यूजिक के अलावा यही एक बचता है जो हमारा पेड टूल में आ जाता है। म्यूजिक वाला भी मैंने आपको ऑल्टरनेटिव बता दिया कैसे उसे करना है। बाकी बचा eleven labs. Eleven labs आपसे फाइव डॉलर चार्ज करता है लाइसेंस के लिए। लेकिन दोस्तों एक बात ये भी सच्चाई है कि अगर आपको सारा काम AI से करवाना है और AI टेक्नोलॉजीज अभी बूम पर है तो ये बात साफ है कि हर टूल अब AI का जो है वो पेड हो चुका है। लेकिन अब सवाल आता है कि यार हम पेड तो कर लें, लेकिन क्या हमें उतना रिटर्न मिलेगा? अगर आप पहले ही रिटर्न के बारे में सोचते हैं तो आप अपने लिए एक अपॉर्चुनिटी कम कर चुके होते हैं, क्योंकि अगर आप सिंपल एडिटिंग भी करते हैं तो आपको वहां पर एडिटिंग चार्जेस देने पड़ते हैं सॉफ्टवेयर के लिए, और वहीं आप अगर वॉइस ओवर भी खुद से कर लें तो आपके वो पांच डॉलर भी बच जाते हैं और बचते हैं सिर्फ नौ डॉलर, जो कि तीन हजार क्रेडिट में शायद वैल्यू फॉर मनी ना हो पाए, लेकिन उसका एक इलाज है। कोशिश कीजिए कि इसको शॉर्ट फॉर्म कंटेंट में बनाया जाए एज एन इनिशियल फेज में, जिसमें आपके कम क्रेडिट्स में आपको ज्यादा रीच मिलेगी Social Media से। और आप अपने शॉर्ट या रील कंटेंट को इंस्टाग्राम या यूट्यूब पे तो डालेंगे ही, वहां से जो ऑडियंस आएगी वो आपके लॉन्ग फॉर्म कंटेंट में रेवेन्यू जनरेट करेगी। ये मैं बहुत बार बता चुका हूँ, ये एक प्रख्यात तरीका बन चुका है सारे कंटेंट क्रिएटर्स के अंदर। तो उससे क्या होगा, जो आप लॉन्ग फॉर्म वीडियोस बना रहे हैं उसमें ज्यादा क्रेडिट्स लग रहे हैं यार, और अगर तीन हजार क्रेडिट जल्दी खत्म हो गए तो हमें फिर से नौ डॉलर का डालना पड़ेगा, तो नहीं चलेगा, ये वैल्यू फॉर मनी फिर नहीं बनता। लेकिन अगर हम शॉर्ट कंटेंट जो कि लगभग उसकी आधी प्राइस से भी कम क्रेडिट्स में बन जाता है, क्योंकि ये एक नए तरीके का कंटेंट है, रनवे जेन टू जब आएगा तब वो अपने फ्री वर्जन लेके आएगा। अब मैं एक बिजनेस प्रोस्पेक्टिव से सोचूं तो आप इसे जो नए सिंगर्स हैं उनकी म्यूजिक वीडियोस के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि आपकी क्रिएटिविटी लगेगी प्रॉम्प्ट्स में कि कैसा प्रॉम्प्ट देना है जिससे ये वीडियोस ऐसी बन सके, तो वहां से आप एक इनकम जनरेट कर सकते हैं। तो एज एन जेन जी आठ सौ से हजार रुपए का रिस्क लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए? लेकिन लेफ्ट वाली वीडियो में AI से हमने वेबसाइट कैसे बनाई और राइट वाली वीडियो में कुछ यूनिक यूट्यूब चैनल आइडियाज जो AI को भी पता नहीं है। मैं मिलता हूं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बी बिजी।